अनस्किल्ड आदमी केवल ये दो लीवर लगे हुए हैं जो आप देख पा रहे हैं, इनसे ऑपरेट करना है।
जी जी।
एक अनस्किल्ड आदमी को हम ट्रेनिंग दे देंगे तो वो भी इसको चला ले जाएगा।
लेबर कॉस्ट बच गया, बिजली का खर्चा बच गया, स्पेस कम लगेगा और सबसे बड़ी बात इन्वेस्टमेंट और मनी कम लगेगा। तो अब इससे बेटर आइडिया <laughs> मैं सोचता हूं अगर आप शुरू करना चाहते हैं bricks making, fly ash bricks making business, तो शायद उस लो बजट कंडीशंस में सबसे बेस्ट मशीन ये है जो कि एकदम इफेक्ट आएगा वो बड़ा प्लांट वाला है। दोस्तों, जब जब फ्लाई ब्रिक्स की बात होती है, उसकी उद्योग लगाने की बात होती है, उसकी फैक्ट्री लगाने की बात होती है, जो तस्वीरें मन में उभर कर आती हैं वो बहुत बड़ी-बड़ी तस्वीरें आती हैं। इन्वेस्टमेंट का मामला हो, लेबर कॉस्ट का मामला हो, बिजली का मामला हो, रॉ मटेरियल का मामला हो, तो ये कुल मिला के जो खर्चों की तस्वीर बनती है वो लाखों में जाती है। आ, 15 से 25 लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट एक आम तौर पे देखा गया है। जो सीमेंट ईंट बनाने की जो मशीन होती है उसकी लागत बहुत बड़ी आती है। लेकिन आज का वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। इन सब से दूर एक हिंदुस्तान की ऐसी मशीन तैयार हो गई है जो मात्र मतलब साढ़े पांच लाख के अंदर में वो मशीन आएगी और कहीं ना कहीं जो बड़े-बड़े कमर्शियल प्लांट है उसको टक्कर देने वाली है। और वो जो fly ash bricks की बनाने वाली मशीन है वो आप मेरे पीछे देख रहे होंगे, जो Agra में vaishno kripa PVT LTD company इस मशीन को डिजाइन की है। और इस वक्त वैष्णो कृपा के जो ऑनर हैं, जो यहाँ के चेयरमैन हैं, वो हमारे साथ है। पहले उनका स्वागत कर ले। सर नमस्कार है आपको।
नमस्कार सर।
और Agra की धरती से सर के जो है जो वर्कशॉप है, जो यहाँ फैक्ट्री में इनकी मशीनें बनती हैं, वहां से मैं ये वीडियो दिखा रहा हूँ। सर, ये जो नई मशीन है, दर्शक जानने के लिए उत्सुक हो रहे होंगे कि जैसा कि देखा गया है कि fly ash bricks बहुत सारे लोग करना चाहते हैं, लेकिन उनका मन छोटा हो जाता है जब वहां पर देखते हैं कि अरे बाप, ये तो 25 लाख रुपए का प्रोजेक्ट है, 30 लाख का प्लांट है, तो ये मशीन कैसे कारगर होगा हमारे हिंदुस्तानियों के लिए इस बिजनेस में?
जी। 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 सर, ये मशीन बेसिकली कम बजट वाले लोगों के लिए ही बनाई गई है और इसीलिए इस मशीन का नाम भी बजट मशीन ही पड़ गया है। हम लोग इसको बजट मशीन ही बोलते हैं।
<laughs> बजट मशीन।
जी।
अच्छा, हाँ।
और ये मशीन में सारा कुछ इस मशीन में ही इनबिल्ट है।
जी जी, आइए आइए सर, जी
मैं आपको पहले इस मशीन का ओवरव्यू डिटेल देता हूँ, उसके बाद फिर मैं आपको इससे ईंटें बना करके भी दिखाऊंगा कि किस तरह से ये ऑपरेट होती है।
जी, बिल्कुल बिल्कुल जी।
देखिए, ये इसमें ऊपर पैन मिक्सचर लगा हुआ है मिक्सिंग के लिए और इसी के नीचे हमने प्रेस मशीन दे दी है, ये हॉपर आ गया।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इसमें हमने एक कन्वेयर की बचत कर ली, क्योंकि हम लोग कॉस्ट कटिंग करते हुए चले, उसी हिसाब से इस मशीन को डिजाइन किया है।
हम्म। जी।
तो इसमें हमने कन्वेयर की बचत कर ली। डायरेक्ट पैन मिक्सचर का जो मटेरियल है वो हॉपर में आता है, यहाँ से ब्रिक को प्रेस मिलती है और एक बार में चार ईंट जो है इसमें बन जाती है।
जी, 1 2 3 4, यहाँ से 4 ईंटें एक बार में तैयार हो जाएगी।
हाँ, देखिए जैसा कि आप देख पा रहे हैं, एक दो तीन चार, ये चार ब्रिक की मशीन है।
जी। जी,
एक बार में चार ब्रिक निकलती हैं और आठ घंटे की शिफ्ट में पैंतालीस सौ से पाँच हजार ईंट आपको पर डे इससे मिल जाती है, मिल जाती है।
5000 ईंट पर डे मिल जाती है।
जी
मतलब सबसे बड़ी खासियत मुझे ये लगी कि आपने सारी चीजों को एक जगह असेंबल कर दिया, जहां अलग-अलग पैन मिक्सर में लोग डालते थे, फिर वहां से ढो के ले जाते थे, फिर कन्वेयर बेल्ट से।
सर, ये रेडी टू मूव मशीन है, इसमें इसमें इंस्टॉलेशन की कोई आवश्यकता नहीं है।
जी। हम्म।
ये प्लग एंड प्ले है। आप जाइए, इसको आप पावर सप्लाई दीजिए और स्टार्ट कर लीजिए।
अच्छा,
इसमें हमारे को इंजीनियर भेजने की भी आवश्यकता नहीं पड़ती। पार्टी को हम एक बार समझाते हैं और पार्टी अपने आप इससे प्रोडक्शन निकालना स्टार्ट कर देती
वाह, ये तो वही झंझट ही खत्म कर दिया सर ने, बहुत बढ़िया। अब समझेंगे बारी-बारी से थोड़ा सा इस पार्ट को भी कि ये तो पता चल गया कि सर प्रोडक्शन आपकी जो है यहाँ पे लगभग 5000 ईंटों की पर डे होगी।
है। जी
आ, ये अब मैं मोटर देख रहा हूँ, ये सारी पार्ट्स क्या क्या हैं ये जरा बता दें।
सर, इसमें एक मशीन में एक और ख़ास बात है कि ये इलेक्ट्रिक मोटर और डीजल इंजन दोनों से ऑपरेट होती है।
हम्म, हम्म।
अगर आपके पास जहाँ पर आपने प्लांट लगाया है वहाँ पे आपके पास इलेक्ट्रिसिटी मौजूद है तो आप इसको मोटर से चला सकते हैं। अगर आपके पास इलेक्ट्रिसिटी मौजूद नहीं है तो ये नीचे इंजन दिया गया है, इससे चल जाएगी। तो इसमें आपको जो आ, आ, जो आपको प्लांट पर जनरेटर की व्यवस्था करनी पड़ती है तो वो जनरेटर की भी इसमें बचत हो रही है।
अरे वाह जी, बहुत बड़ी बचत हो जाएगी, चाहे तो आप बिजली से चला लें या फिर जनरेटर से चला लें।
जी। जन इंजन से
यहाँ पर एक क्वेश्चन और आता है सर कि बहुत सारे लोगों के पास ट्रैक्टर भी उपलब्ध रहती है, उस पे जो इंजन है क्या उससे भी चलेगा क्या बेल्ट लगा के?
बिल्कुल, हम इंजन से ट्रैक्टर के इंजन से भी इसकी सेटिंग कर देते हैं। अगर कोई ये डिमांड करता है तो हम ट्रैक्टर के इंजन से भी इसको चला देते
अरे क्या बात है, क्या बात है। और ये मशीन देख रहे हैं, कम स्पेस ये ले रही है और आमतौर पे fly ash bricks के लिए बहुत बड़े स्पेस की जरूरत पड़ती है, लेकिन फिर भी ये पूछना चाहेंगे कि सर सारी चीज़ों को अगर कैलकुलेट कर लें इस बिजनेस में, ये तो बहुत धमाका है कि आपने अ, मतलब बजट के अंदर लोगों को दे दिया।
हैं। जी जी हाँ, साढ़े पाँच।
साढ़े पाँच लाख बताया ना आपने, साढ़े पाँच लाख में ये मशीन लेके जाएंगे। इस, इसकी फैक्ट्री खोलने के लिए कितने स्पेस की जरूरत पड़ेगी अब नए वाले मॉडल में? इसमें
सर देखिए, ये मशीन को रखने के लिए तो आपको केवल ये जो मशीन का आप साइज देख रहे हैं, एक इतना बड़ा शेड चाहिए आपको, कोई लंबा चौड़ा शेड नहीं चाहिए।
वो तो बहुत कम हो गया जी, ये तो दस बाई दस में आ जाएगी सर।
बिल्कुल, एक कमरे के बराबर का आपको शेड चाहिए।
जी जी जी
इसके अलावा तो जितनी आपको जो आपको एक्स्ट्रा स्पेस है वो आपको मटेरियल रखने के लिए चाहिए।
जी, रॉ मटेरियल पर रखने के लिए और ईंट सुखाने के लिए भी। अच्छा, तो इसमें सारी प्रक्रियाएं वही होती हैं, ईंट निकलने के बाद सर जो वो इस्तेमाल किया जाता है, ट्रे पे लेते हैं?
नहीं नहीं सर, इसमें ब्रिक पैलेट की बिल्कुल ज़रूरत नहीं पड़ती।
जी
अभी जब मैं आपको इससे ईंट बना करके दिखाऊंगा तो आपको समझ में आएगा।
जी जी जी, स्क्रीन पे उस फुटेज को आप जरूर देखिएगा, आ, क्योंकि सर से मैंने अभी बात की है कि इसकी मशीन कैसे वर्क करती है, क्या है इसकी बारीकियों के बारे में, लेकिन फुटेज में वो आप देख रहे हैं कि ईंटें कैसे बन रही होंगी तो ज़्यादा क्लियर होगा। और आ, सर एक बात बता दें कि इस मशीनरी में आ, जो आप vaishno kripa से मशीन भेजते हैं, तो इसमें क्या-क्या चीज़ खराब होने वाली रहती है और क्या उस पर सर्विस और वारंटी के कंडीशन होते हैं?
सर इस पर तीन साल की वारंटी हम लोग देते हैं और उसके बाद भी अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो हमारा सर्विस इंजीनियर जा करके पेमेंट बेसिस पे मशीन को रिपेयर करके आता है।
तो वारंटी किन-किन चीज़ों पे देते हैं आप?
सर टोटल हाइड्रोलिक पे तीन साल की वारंटी है।
अच्छा।
मोटर की वारंटी मोटर की कंपनी से मिल जाती है, इंजन की वारंटी इंजन की कंपनी से मिल जाती है और हाइड्रोलिक्स सिस्टम जितना है वो उसकी वारंटी हम अपनी तरफ से देते हैं।
अच्छा अच्छा, अगर कोई ये मशीन मंगाना चाहे यहाँ Agra से, देश में अन्य राज्यों में, तो ट्रांसपोर्टेशन की क्या व्यवस्था रहती है आपके यहाँ से, क्या उसका इंतजाम रहता है?
जी। जी। सर कई सारे ट्रांसपोर्ट से अपना टाई अप है, तो जहाँ का जहाँ सप्लाई देनी होती है वहीं के ट्रांसपोर्ट से करते हैं।
अगर मैंने आज आपको ऑर्डर दिया सर, और बाय the way अगर हमारा पाँच सौ किलोमीटर पे है प्रोजेक्ट लगाना है, तो आम दिनों में कितने दिन लगेंगे आप आपको ये पूरी मशीन डिलीवर कराने में?
जी। सर
उसका क्या प्रक्रिया, आप बनाएंगे उस मशीन को या फिर बना बनाया रेडीमेड भेजते हैं?
जी हाँ सर, आ, बनाएंगे मशीन को तो, तो मशीन में तो हमारे यहाँ वैसे भी वेटिंग रहती है, क्योंकि हमारे यहाँ इसके अलावा भी और भी मॉडल हम लोग बनाते हैं, तो मशीन में हमारे यहाँ डेढ़ से दो महीने की वेटिंग तो हमेशा चलती चलती है।
जी जी, पूछने का यही मकसद था कि सर बुक कराना पड़ता होगा।
सर जब आपका बुकिंग अमाउंट मेरे पास आ जाएगा, उस बुकिंग अमाउंट के आने के एक महीने के आसपास मैं मशीन को डिलीवर कर दूँ।
जी सर, तो ये भी बता दें कि क्या शर्तें हैं बुकिंग अमाउंट की? अगर ये साढ़े पाँच लाख की मशीन लेनी है, स्पष्ट रूप से व्यूअर्स के बहुत क्वेश्चंस होते हैं, उनको लगता है कि बस सर आपने ये छोड़ दिया, पूछ लेते।
सर सर ऐसा कोई विशेष कंडीशन नहीं है, हम लोग पार्टी से डिमांड करते हैं फोर्टी परसेंट की, लेकिन कोई कम भी देना चाहता है तो हम उसको कंसीडर करते हैं, ऐसा कुछ नहीं है।
हम्म जी,
कोई एक टोकन अमाउंट दे करके बुक कर सकते हैं आप। आपकी मशीन जब रेडी हो जाए तो आप पूरा पेमेंट करके और मशीन
चलिए वो हो गया, मशीन आपने डिलीवर भी करा दी, उस जगह पे पहुंच गया।
जी जी हाँ।
अब समस्या आ जाती है सर वहाँ इंस्टॉलेशन की। हालांकि आपने बताया कि प्लग एंड प्ले है, फिर भी आ, आ, कैसे उसको सपोर्ट देंगे इस मशीन को चालू करने में, कोई अगर प्रॉब्लम आ गई तो?
जी सर देखिए, वैसे तो इस मशीन में इस तरह का कोई आइटम नहीं है, लीवर से ऑपरेट हो रही है, ये पैनल से ऑपरेट नहीं हो रही, तो इसमें कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि जिसमें कि कोई विशेष समस्या आए। लेकिन फिर भी अगर ऐसी कोई प्रॉब्लम आती है जो हमको लगता है कि जाके ही होगी, तो हमारे इंजीनियर साइट पे जा करके उसको करके आते हैं।
उसको इंस्टॉल करके आ जाते हैं, चलाएंगे।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
अच्छा, आपने एक बीच में सर बात किया था हाइड्रोलिक ऑयल की, तो ये जब चलती होंगी तेल तो इसमें भी चूंकि है तो जरूरत पड़ेगी हीटर की, तो आमतौर पे इसकी मेंटेनेंस के लिए सालाना क्या खर्च पड़ जाता है, क्योंकि वो भी तो ऑयल डलाना पड़ता होगा।
जी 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 हाँ जी हाँ। सर बिल्कुल मेंटेनेंस फ्री मशीन है, इसमें मेंटेनेंस नाम मात्र के बराबर है।
हाँ, अच्छा अच्छा,
हाइड्रोलिक ऑयल ख़राब नहीं होता, हाइड्रोलिक ऑयल सालों साल चलता है अगर उसमें धूल मिट्टी और पानी वगैरह ना चला जाए तो।
ना चला तो
ये नीचे आप देख पा रहे हैं, इसमें हाइड्रोलिक टैंक दिया हुआ है, पूरी तरह पैक्ड है, इसमें हाइड्रोलिक ऑयल रहता है, तो वो कोई ऐसा आइटम नहीं है कि जो आपका एक साल बाद ख़राब हो जाए।
जी। जी जी। और बेसिकली दोस्तों ये तो बहुत अच्छी मशीन है, बहुत बेहतरीन, इससे अच्छी मशीन अब मैं क्या कहूँ सर, हो सकता है आगे चल के, चूंकि यहाँ रिसर्च भी कराते रहते हैं और सर ऐसी ऐसी मशीनें लेके आते हैं, तो आगे भी इससे बढ़िया मशीन आ जाए, लेकिन फिलहाल और ये मशीन आप जब इंस्टॉल करें तो चूंकि ये coal based thermal power plant जो आपके लोकेशन के नज़दीक हो, ये आपको ज़रूर इस चीज़ का ध्यान रखें अगर मैक्सिमम मार्जिन लेना है तो, आ, कि आपको वहाँ से फ्लाई ऐश उपलब्ध हो जाए। सर इस बिजनेस में मुनाफा जो है, थोड़ी सी आप एज अ मशीनरी, आपके साथ बहुत सारे लोग India के लोग जुड़े हुए हैं, इस मशीन से अमूमन कितने कमाई हो सकती है एक महीने के, अगर पाँच हज़ार ईंट की ही पर डे बात करें तो?
सर देखिए, इस मशीन से कहें या किसी भी fly ash machine से कहें, अलग अलग एरिया के हिसाब से उसकी कॉस्ट जो है निकल करके आती है, लेकिन जो मोटा मोटा हम लोग मान के चलते हैं, एक से डेढ़ रुपए का मार्जिन मान के चलते हैं और लगभग यही बैठता है हर एरिया में बचत का।
जी। जी, बचत का। और इसमें मुनाफा ज़्यादा इसलिए भी हो सकता है कि सर ने ऐसी व्यवस्था कर डाली है कि वो जो लेबर कॉस्ट है बहुत इसमें कम होने वाली है।
जी, इसमें केवल चार आदमी लगते हैं सर, चार आदमी इसको ऑपरेट करते हैं।
चार आदमी, और कहाँ उसमें दस से बारह लग जाते हैं।
जी हाँ सर, इसमें चार आदमी लगेंगे, जिसमें कि उस मशीन में आपको एक ट्रेंड ऑपरेटर की ज़रूरत पड़ती है जो पैनल के बारे में सारा कुछ जाने, जो पैनल को ऑपरेट कर सके, हल्का फुल्का पढ़ा लिखा भी हो, जिसकी सैलरी बीस से पच्चीस हज़ार रुपये होती है।
जी। हम्म। हम्म हम्म। जी।
जबकि इसमें ऐसा कुछ नहीं है, इसमें अनस्किल्ड आदमी, केवल ये दो लीवर लगे हुए हैं जो आप देख पा रहे हैं, इनसे ऑपरेट करना है।
जी जी।
एक अनस्किल्ड आदमी को हम ट्रेनिंग दे देंगे तो वो भी इसको चला ले जाएगा।
अच्छा, तो ये मोटर कितने कितने एचपी की लगी हुई है सर?
सर ये इसमें पंद्रह एचपी की एक मोटर है और एक सिंगल मोटर से पूरा प्लांट चलता है।
अच्छा, सिंगल मोटर से वो सारा प्लांट चल जाएगा।
जी हाँ, जबकि हमारा जो बड़ा प्लांट है उसमें करीब पांच मोटरें रहती हैं।
हाँ हाँ। ये हर एक पार्ट्स के लिए अलग अलग, और वो दूर दूर।
बिल्कुल बिल्कुल, कन्वेयर पर अलग मोटर रहती है, दो पेन मिक्सचरों पर दो मोटरें रहती हैं, पावर पैक पे दो मोटरें रहती हैं, तो वो पांच मोटरों से ऑपरेट होता है, तो आपका इसमें बिजली का खर्चा भी बहुत कम हो जाता है।
जी। जी। लेबर कॉस्ट बच गया, बिजली का खर्चा बच गया, स्पेस कम लगेगा और सबसे बड़ी बात इन्वेस्टमेंट और मनी कम लगेगा। तो अब इससे बेटर आइडिया <laughs> मैं सोचता हूँ अगर आप शुरू करना चाहते हैं bricks making, fly ash bricks making business, तो शायद उस लो बजट कंडीशंस में सबसे बेस्ट मशीन ये है, जो कि एकदम इफेक्ट आएगा वो बड़ा प्लांट वाला है। ऐसा नहीं है कि सर ने जैसे तैसे कर दिया, आ, लेकिन ये खास करके डिज़ाइन किया ही गया है वैसे लोगों के लिए जिसके पास कैपिटल का अभाव है और वो चाहते हैं इस बिजनेस को शुरू करना, लेकिन वो शुरू नहीं कर पाते हैं पूंजी के अभाव में। सर को ऐसी आविष्कार के लिए मैं दिल से आ, इनको शुक्रिया कहता हूं। और सर जो इस बिजनेस में उतरना चाहते हैं, हमारे जो व्यूवर्स हैं, अगर आपकी वीडियो देख करके इस बिजनेस में उतरेंगे, अंतिम मैसेज आपका क्या होगा?
सर वैसे मैंने पूरी कोशिश करी है कि इस वीडियो के माध्यम से आपको मशीन के बारे में पूरी जानकारी दे पाऊँ, लेकिन फिर भी आपके मन में जो सवाल हों तो नीचे हेल्पलाइन नंबर दिया हुआ है, आप किसी भी टाइम कॉल करके और डिटेल जानकारी ले सकते हैं। और मैं तो कहूँगा आप हमारी फैक्ट्री आएँ, विजिट करें और मशीन को चलते हुए हम आपको दिखाएंगे किस तरह से मशीन ऑपरेट होती है।
जी। तो ये बता दें सर कि ये तो आगरा के किस लोकेशन पे है और आ, कैसे लोग पहुंचेंगे, बस स्टैंड, रेलवे, एयरपोर्ट, मतलब यहाँ से क्या, कहाँ पर है ये आपका?
सर अपनी सारी व्यवस्थाएं हैं, आप केवल बस स्टैंड पे आ जाइए या रेलवे स्टेशन पे आ जाइए, आप कॉल करेंगे तो हमारे यहाँ से लड़के आप ले लेंगे।
हाँ हाँ। चलिए सर, बहुत बहुत शुक्रिया सर।
Thank you.
दोस्तों इस तरह की जो जानकारी वाले वीडियो है बिहार स्टोरी पे हमेशा हम लेकर आते हैं और जो हमारे दोस्त नए हैं आज चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल को दबा दीजिएगा।
किसका है?
मिलते हैं फिर बहुत जल्द।
हाँ पेंटर साहब गए हो तुम।
जय हिंद, जय भारत।